hello friends, स्वागत है आपका हमारे एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज हमारे पास देख सकते हैं कि ये नाइन वाट का DOB पैनल है जो कि ये ख़राब हो चुका है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आप कैसे इस ख़राब DOB पैनल को यूज में ले सकते हैं। पूरा स्टेप बाय स्टेप हम बताएंगे, वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि आप कैसे इसको दोबारा यूज में ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसे दोबारा यूज में लेने के लिए कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा। तो जुगाड़ जब आप कर लेंगे तब इसे दोबारा यूज में आप ले सकते हैं। और फिर इसे आप चाहे इस तरह के बैटरी से या फिर ये नाइन वोल्ट बैटरी से या फिर जो इस तरह के चार्जर होते हैं, इन सभी से इसको यूज में ले सकते हैं, यानी जला सकते हैं। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो DOB लाइट है, ये पैनल है, ये ख़राब है। आपका ख़राब हो या सही हो इससे कोई मतलब नहीं है। अगर आप इसे जुगाड़ से चलाना चाहते हैं या बैटरी से, इस बैटरी से, तो आपको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आपका ख़राब है तो जो भी ख़राब होता है वहाँ पे आप ये काला यहाँ पे ब्लैक ब्लैक हो जाता है। तो अब इसको जुगाड़ में करना क्या है, देखिए यहाँ जो भी एलईडी लगी, एसएमडी एलईडी लगी हुई है, ये सारी एलईडी सीरीज में होती है। तो सीरीज में होने के कारण जब आपका कोई एक एलईडी ख़राब होता है तो सारी एलईडी बंद हो जाती है। तो सारी एलईडी बंद हो जाती है, सीरीज में रहने का एक ये नुकसान भी है। लेकिन जो भी हमारा एसी से चलता है तो सीरीज में ही लगाया जाता है। अब हमें जुगाड़ क्या करना है, देखिए यहाँ पे आप जो यहाँ प्लेट में इस पे देखेंगे इस एलईडी में, तो एक आपको दिखाई देगा चौड़ी पट्टी। आप देख सकते हैं यहाँ एक आपको दिखाई देगा चौड़ी पट्टी और इस साइड में दिखाई देगा पतली पट्टी। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो चौड़ी पट्टी होता है इधर वाला, जो देखिए यहाँ कट का एक निशान बना होता है, इधर होता है माइनस और इधर होता है प्लस। तो जो हमारा ये पैनल जब ख़राब होता है तो इसमें ज़्यादा और कुछ नहीं ख़राब होता है, लगभग केवल एलईडी ही ख़राब होता है। कोई एक दो एलईडी शॉर्ट हो जाता है जिसके कारण हमारा ये पैनल बंद हो जाता है। तो अभी देखिए यहाँ इधर हो गया माइनस और इधर हो गया प्लस। तो इसका जो वायरिंग इसमें दिया गया है, देखिए यहाँ जो भी हमारा एलईडी पैनल, ये सॉरी एसएमडी एलईडी लगा हो, सीरीज में लगा है, तो यहाँ इसके माइनस से इसके प्लस में, इस एलईडी के माइनस और इसके प्लस के बीच में एक वायर आया रहेगा जिससे ये सीरीज में, फिर इसके माइनस से इसके प्लस में, इस तरह से सारी एलईडी लगी होती हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे किसी चिमटी या कोई ब्लेड वगैरह की मदद से आप इसके बीच में, यहाँ देखिए जो बीच में, यहाँ इसे आपको खुरच के यहाँ जो बीच के वायर है उसको हटा देना है। देखिए इस तरह से आपको हटा देना है। तो यहाँ पे सारे एलईडी को इस तरह से देखिए, इसी तरह से सारे एलईडी के बीच में यहाँ पे आप ब्लेड या चिमटी की मदद से इस तरह से आपको हटा लेना है। मैं एक पहले से ही हटा के रखा हूँ, आप देख सकते हैं। देखिए सारा यहाँ जो बीच का जो प्रिंट है ये यहाँ से मैं ब्लेड से इसको खुरुच के रख लिया हूँ। अब जब आप इसे क्लीन कर लेंगे तो मल्टीमीटर से एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपके खुरचने में कोई पॉइंट आपका सटा हो। तो इसे टेस्ट कैसे करेंगे, देखिए यहाँ मल्टीमीटर को आप बजर के रेंज में रख रख लीजिएगा और बजर के रेंज में रखने के बाद एक पॉइंट यहाँ रखिए और एक इधर पॉइंट पे रखिए। देखिए यहाँ पे तो आपका मल्टीमीटर का बीप की आवाज़ नहीं आना चाहिए। देखिए इस तरह से आप सारी एलईडी को बारी बारी से यहाँ इस तरह से टेस्ट कर लीजिए, क्योंकि अगर कोई एक एलईडी भी आपका सीरीज में जुड़ा रह गया तो आपका जो है जो जुगाड़ है वो काम नहीं करेगा। तो इस तरह से सारे एलईडी को आप टेस्ट कर लेना है और टेस्ट करने के बाद अब आपको लेना है कोई पतला सा वायर। देखिए मैं ये वायर ले रहा हूँ, फ्लेक्सिबल वायर, और इसे हम पूरा यहाँ तक छील लेंगे। तो छीलने के बाद अभी हमें क्या करना है, सभी एलईडी को पैरेलल में हमें जोड़ना होगा। अभी हमारा जो पहले था वो सीरीज में था, मैंने सीरीज हटा दिया। तो सभी एलईडी को हमें पैरेलल में जोड़ना है। तो पैरेलल में जोड़ने के लिए जो बाहर का जो भी माइनस है, देखिए माइनस माइनस इस तरह से हमें सभी एलईडी को एक साथ जोड़ना होगा। दोस्तों यहाँ वायर लेके देखिए, पतला वायर लेके और किसी एलईडी के एक पॉइंट, एक एलईडी पे यहाँ पे आप जोड़ना शुरू करिए। यहाँ जोड़ना शुरू करिए और एक एक करके सभी एलईडी को आपको इस तरह से देखिए, इस तरह से पैरेलल में आपको ऐसे सभी को जोड़ लेना है। और ऐसे जोड़ते जोड़ते आपको लास्ट में जहाँ शुरू किए हैं वहाँ ला के इसको लास्ट में जोड़ देना है। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ देखिए लास्ट तक यहाँ जोड़, जहाँ से आपने शुरू किया था वहाँ लास्ट में इसे जोड़ के और फिर यहाँ इसे इस बढ़े हुए वायर को हम यहाँ से कट कर देंगे। सेम इसी तरह से आपको अंदर के भी जो भी एलईडी हैं सभी अंदर की एलईडी में भी इस तरह से आपको जोड़ लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ बाहर के सभी हमारे जो एलईडी हैं वो पैरेलल में जुड़ चुके हैं और अंदर से भी आपको इस तरह से वायर की मदद से इसे पैरेलल में जोड़ लेना है। अब जोड़ लेने के बाद यहाँ दो वायर हम ले रहे हैं, एक लाल और एक काला। तो जो काला वायर है वो बाहर की तरफ कहीं भी आप इसे इस तरह से जोड़ लेंगे और जो लाल वाला वायर है वो अंदर कहीं भी आप इस तरह से देखिए इससे आप इसे जोड़ लेंगे। अब हम इसे टेस्ट करते हैं पहले बैटरी से, जो हमारे पास लिथियम बैटरी है ये 3.7 वोल्ट की। हम इसे टेस्ट करेंगे कि हमारा कितना अच्छा ये जल रहा है। उससे पहले थोड़ा हम तार को यहाँ पे इसे छील लेते हैं। तो अभी आप हम इसे जोड़ रहे हैं, देखिए माइनस वाला माइनस पे और प्लस वाला प्लस पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसकी रोशनी है वो पूरी फुल तरह से ये ग्लो हो रही है। सॉरी, यहाँ से एक तार जो हमारा अच्छी तरह से नहीं जुड़ा था तो ये टूट गया। फिर से हम इसे यहाँ जोड़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे फिर से हमने सोल्डिंग कर दिया, क्योंकि यहाँ सोल्डर थोड़ा सा कम लगा था इसलिए यहाँ से ये छोड़ दिया। तो यहाँ माइनस पे लगाते हैं और ये हमारा ये प्लस पे लगाते हैं और आप देख सकते हैं पूरी अच्छी तरह से इसका जो रोशनी आ रहा है, अच्छी तरह से ये ग्लो हो रहा है, बहुत बढ़िया रोशनी मिल रहा है। अब हम इसे टेस्ट करेंगे एक चार्जर से, सॉरी इस नाइन वोल्ट बैटरी से चेक कर लेते हैं कि हमारा नाइन वोल्ट बैटरी से ये कितना बढ़िया जलता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये अभी नाइन वोल्ट सेल से बहुत अच्छी तरह से जल रहा है। आप बीच-बीच में जो देख रहे हैं कि हमारा एक दो एलईडी नहीं जल रहा है, ये वो दो एलईडी जो होंगी वो ख़राब हो चुकी हैं, जिसके कारण वो नहीं जल रही हैं। अब हम इसे चार्जर से भी जला सकते हैं, तो उसके लिए हमें कटा हुआ चार्जर का वायर चाहिए। तो यहाँ पे मैं चार्जर का एक कटा हुआ डाटा केबल देखिए इस तरह से मैं ले आया हूँ और यहाँ पे मैं चार्जर में उसे लगा दिया हूँ इस वायर को। अब हम इसे जोड़ रहे हैं इस पैनल से। देखिए अभी तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारे चार्जर से भी ये बहुत अच्छी तरह से ये पैनल हमारा जल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप जुगाड़ करके आप 3.7 वोल्ट बैटरी से या 9 वोल्ट या चार्जर की मदद से इसे आप कहीं भी मतलब कि आप कोई इमरजेंसी लाइट में भी इसका यूज आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद ये था कि आप जो भी आपका DOB पैनल ख़राब होता है उसका यूज आप इमरजेंसी लाइट के रूप में ले सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।